नमस्कार दोस्तों, क्यू एन ए शुरू करने से पहले बाजार के बारे में कुछ बात करते हैं। अगर आप बाजार को देखोगे तो शानदार बाजार है। बाजार के अंदर पैसा बनना शुरू हो चुका है। काफी सारे कमेंट्स आते हैं मेरे पास कि भाई चलो ठीक है, अब एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल रही है, चाहे हम स्टॉक पर्सपेक्टिव से बोले चाहे हम इंडेक्स पर्सपेक्टिव से बोले। काफी सारे लोगों के कंग्रेचुलेशन आई और मैं भी आप लोगों को कंग्रेचुलेट करना चाहूंगा because finally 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 चीजें चल रही हैं हमारी, जहां पे हमने काफी अच्छा एग्रीगेशन करा है, जहां पे हमने काफी ज्यादा पैसा लमसम बोल लो, SIP बोल लो, इसका या कॉम्बिनेशन बोल लो, ये हमने करना शुरू करा है। सो स्लोली स्टेडली मोमेंटम में ये चीजें आ रही है और यहाँ पर जहाँ पे हमने इन्वेस्ट किया लास्ट कुछ टाइम के अंदर पैसा एक्चुअली अब बनना शुरू होगा इंटरेस्ट रेट कट के लिए। और इसी वजह से मैं लास्ट दो तीन महीने से लगातार एक चीज बोल रहा था, जब भी लोग बोलते थे यार आप लमसम की वीडियो क्यों बनाते हो, because aggregation zone उसे कहते हैं हम। हम IT के अंदर कर रहे थे, बैंकिंग के अंदर कर रहे थे, कंज्यूमर के अंदर कर रहे थे, फार्मा के अंदर कर रहे थे। और ये सेगमेंट अगर आप देखोगे तो रॉकेट बने हुए हैं। फार्मा कंज्यूमर तो काफी पहले चलना शुरू हो चुका था, IT recently चलना शुरू हुआ और बैंकिंग के अंदर अभी भी धीरे धीरे करके रिकवरी आ रही है। अगर आप IT को देखोगे तो IT के अंदर जो स्टॉक्स हम स्पेसिफिकली डिस्कस करते थे, परसिस्टेंट सिस्टम हो गया, कोफोर्ज हो गया, एम्फेसिस हो गया, टाटा एलेक्सी हो गया, इनके ऊपर तो मैंने डेडिकेटेड वीडियोस भी बनाई हैं। एक एक दिन के अंदर, सॉरी एक एक हफ्ते के अंदर टाटा एलेक्सी 35% तक के गेन दे चुका है। आज अच्छा खासा करेक्ट हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि भाई प्रॉफिट बुकिंग आई। दो हफ, एक हफ्ते के अंदर 35% के रिटर्न कहाँ मिल रहे थे? कहीं नहीं मिल रहे थे, राइट। तो इसीलिए कहते हैं जब आप एक अच्छा स्टॉक पिक करके रखते हो, जैसे काफी लोग के कमेंट आते हैं कि भाई एसबीआई नहीं चल रहा हमारा, एसबीआई कार्ड नहीं चल रहा हमारा। क्यों नहीं चल रहा? क्योंकि भाई अच्छे स्टॉक्स हैं, ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, प्रॉफिट 20-25% सीएजीआर से ग्रो कर रही है, जो कि इंडियन मार्केट में रेयर ऑफ रेयरेस्ट केसेस में देखने को मिलता है। सनराइज सेक्टर के अंदर आप इन्वेस्ट कर रहे हो, धीरे धीरे करके जैसे जैसे इंटरेस्ट आएगा वैसे वैसे करके ये स्टॉक्स भागेंगे और ये पैसा आपके लिए एक महीने दो महीने में इतना बना देंगे जितना नॉर्मली आप mutual funds में साल में डेढ़ साल में बनाते हो। इसके पीछे का तो सिंपल सा लॉजिक ये होता है, जब एक क्योंकि जब एक स्टॉक चलना शुरू होता है तो आप तो आप काफी ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड हो। म्यूचुअल फंड में आपने 40-50 कंपनी में पैसा डाला है, स्टॉक के अंदर आपने एक कंपनी में पैसा डाला, तो म्यूचुअल फंड स्लोली स्टेडली धीरे धीरे बनाता रहता है पैसा, और जो स्टॉक्स होते हैं वो ओवर टाइम एक साल डेढ़ साल दो साल के अंदर एक बार में आपको 50-70% के रिटर्न देते हैं। सो जब भी आप स्टॉक में इन्वेस्ट करते हो, अच्छे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हो, तो भाई इन्वेस्ट करके आराम से रिलैक्स करके बैठना होता है। रेवेन्यूज आ रहे हैं, बस एक बार वहां पे बुलिशनेस आए पैसा बन जाएगा। सेम चीज मैं बोलूंगा, persistent system, Coforge, Mphasis, Tata Elxsi, ये अच्छे स्टॉक्स हैं जो आप कंसिडर कर सकते हो, जिसके अंदर डेफिनेटली मेरी खुद की पोजीशंस भी हैं। बैंकिंग, फाइनेंस, कंज्यूमर, ये इनके बारे में मैंने काफी बार आपके साथ डिस्कस करा ही हुआ है। अब चलते हैं क्यू एन ए की साइड। प्रियंका का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं कि सर आपने ये हमेशा बोला है कि भाई पैसे पे ज्यादा ध्यान दो, लेकिन अगर किसी को ज्यादा से ज्यादा पैसा बनाना हो और उसकी रेगुलर अर्निंग इतनी ज्यादा ना हो तो क्या करना चाहिए, मतलब कैसे हम ये चीज कर सकते हैं। तो बिल्कुल मैम, देखो कई बार क्या होता है ना कि हमें काफी ज्यादा चीजें थ्योरेटिकल पता होती है, प्रैक्टिकली उतना ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं होता। तो मैं आपको अपनी थ्योरेटिकल एक्सपीरियंस बताता हूँ, इसमें मैंने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस नहीं करा है, आधा करा है आधा नहीं करा। तो जो मैंने करा है वो मैं आपको क्लियरली बताता हूँ। देखो अगर आपके पास लेट सपोज छोटा पैसा है, छोटा पैसा मतलब मान लो लाख रुपए, दो लाख, पांच लाख रुपए के आसपास आपके पास पैसा पड़ा हुआ है और आपको ये समझ आ गया कि भाई एक सेगमेंट है जहां पे ना बहुत सारा पैसा बन सकता है। ये जो स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ ये मैं एक्सट्रीम HIGH RISK, जहां पे आप फॉर श्योर हो, श्योरिटी लेवल हंड्रेड नहीं two hundred percent, three hundred percent हो, सिर्फ तब ये चीज कर सकते हो आप। अगर करना चाहो, मेरी साइड से कोई पुश नहीं है, इसलिए ध्यान से सुनना। देखो, जब आपके पास पांच लाख रुपए पड़े हुए हैं और आपको लगता है कि एक समय सेगमेंट है जो तेजी से भाग सकता है या जो मार्केट है इस समय पे बहुत ज्यादा मरी हुई है, अंडर वैल्यूड है, उस समय पे आप लोन लेकर के इन्वेस्ट करते हो। ये हो गया पहला स्टेप जो मैंने खुद करा है, इससे मैंने एक्चुअल में पैसे कमाए हैं। मैंने काफी बार दिखाया है कि क्वांट के E L S S mutual fund में मैंने इन्वेस्ट किया था, इस सितंबर में वो कंप्लीट हो रहा है, लेकिन टैक्सेस की वजह से आप देखेंगे कैसा टैक्स हार्वेस्टिंग के साथ इसको हम निकाल सकते हैं पैसे को। ठीक है, तो पहली चीज हो गई ये। सेकंड चीज, अब आपने लोन ले लिया और आपके पास अब लेवरेज आ चुका है। अब क्या कर सकते हो आप, म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट आपको लोन मिलता है। काफी सारे अच्छे अच्छे mutual funds होते हैं जो ब्रांडेड म्यूचुअल फंड होते हैं, जैसा निपॉन हो गया, एच डी एफ सी हो गया, इनके अगेंस्ट काफी सारा लोन मिलता है। तो पहला लोन हुआ, पहला लेवरेज लिया आपने मार्केट से, कौन सा वाला, पर्सनल लोन के रूप में। दूसरा लेवरेज लिया आपने म्यूचुअल फंड के ऊपर और उसको भी री इन्वेस्ट कर दिया आपने बाजार के अंदर। सेम चीज शेयर मार्केट में मिलती है कि अगर आपके पास अच्छे स्टॉक्स है, लेट सपोज डी मार्ट है, लेट सपोज डी मार्ट है, हिंदुस्तान यूनिलीवर है, तो स्टॉक अगेंस्ट लोन भी आपको मिलता है, अराउंड ग्यारह परसेंट का इंटरेस्ट होता है। क्योंकि पर्सनल लोन लेने की एक लिमिट होती है, उसके बाद लेना तो आप शेयर्स को गिरवी रख के ले सकते हो। तो ये two x, three x, four x तक का लेवरेज आप ले सकते हो इसके अंदर। तो जब आप ये लेवरेज लेते हो तो उस केस के अंदर क्या होता है कि अगर वो स्टॉक गिरा तो जो गैप का पैसा है उसको, उसकी आपको पेमेंट करनी होती है, अदरवाइज आपके बिहाफ पे वो स्टॉक बेच देते हैं। ठीक है, तो पहली चीज हो गई ये। दूसरी चीज, अगर आपका पैसा बना तो वो भाई एकदम से बढ़ना शुरू हो जाएगा। अब इसमें मेजर दिक्कत क्या है? मेजर दिक्कत ये है कि अगर आप आज के मार्केट के अंदर ये काम करते हो तो बाजार किसी भी रीजन से गिरता है। देखो बाजार ऑल टाइम हाई के आसपास है, सेंसिटिव है काफी ज्यादा, और ये टाइम नहीं है कि आप इतना ज्यादा लेवरेज कर पाओ। मतलब आप लोन लेकर के फिर भी इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि अगर आपको पता है कि भाई मेरी रेगुलर इनकम है ये आती रहेगी, तो भी एक परसेंट, पॉइंट वन परसेंट कह रहा हूं मैं यहाँ पे, मैं प्रमोट नहीं कर रहा, ये चीज क्लियरली बता दो, because बहुत HIGH RISK Investing है ये। अगर आप आज की डेट के अंदर भी कहते हो लोन लेकर के इन्वेस्ट कर दूं मैं अच्छे स्टॉक्स अच्छे म्यूचुअल फंड में, फिर भी पॉइंट वन परसेंट लोगों के लिए वो सेंस बना सकता है। लेकिन अगर आप ये बोलो कि मैं loan against mutual fund, loan against, uh, stock लेकर के इन्वेस्ट कर दूं, तो वो बिल्कुल भी सेंस नहीं बनाता, because जो लेवरेज है वो टू एक्स थ्री एक्स के आसपास हो जाएगा। और इसके साथ साथ क्या होगा, जब बाजार गिरेगा तो आपका पैसा बहुत तेजी से गिर सकता है और जो आपकी अच्छी पोजीशन है वो भी काट दी जा सकती है, क्योंकि उनको अपना पैसा रिकवर करना होगा। लेकिन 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 अगर कोई ये बोले कि भाई छोटे पैसे से बड़ा नहीं बनाया जा सकता, सो लेवरेज एक ऐसी चीज है जिससे आप बहुत तेजी से पैसा बना सकते हो। और लेवरेज लेने का बाजार होता है जब बाजार मर रहा हो, मतलब बाजार बेयर मूवमेंट में हो और दो बार, तीन बार, चार बार गिर चुका है, मतलब अप टू बाजार ऊपर से चालीस परसेंट, बीस परसेंट के आसपास गिर चुका है, तब आप इस तरीके की लेवरेज ले सकते हो और तब जाकर के पैसा बनाने के चांसेस काफी ज्यादा हाई होती हैं और जो रिस्क होता है हमारा कम होता है। सो अगर कोई कहता है कि भाई छोटे पैसे से पैसा नहीं बन सकता, बन सकता है, लेकिन रिस्क एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हाई आप लोगे तब बन सकता है, जो कि ज्यादातर बड़े इन्वेस्टर जिन्होंने भी बड़ा पैसा बनाया ना, एक MIDDLE CLASS, एक लोअर MIDDLE CLASS के पास कितना पैसा हो सकता है, राइट।
दस लाख पंद्रह लाख रुपए के आसपास हो सकता है। सो लेवरेज लेकर के ही कहीं ना कहीं रिटर्न बनते हैं। अगर आप शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम कि आप शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में ज्यादा रिटर्न बनाना चाहते हो बिना लेवरेज के, तो भाई लॉन्ग टर्म में ही बनता है, सस्टेनेबल SIP के साथ बनता है, या फिर आपको एक मल्टी बैगर स्टॉक मिल जाए। सो अगर आप stock market से पैसा बनाना चाहते हो तो रिस्क तो आपको हाई करना पड़ेगा। अगर आप पांच साल सात साल के अंदर मैक्सिमम पैसा बनाना चाहते हो, टू एक्स थ्री एक्स पैसा बनाना चाहते हो। अब रही बात, आपने टू एक्स थ्री एक्स पैसा बना भी लिया, हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, और आपके पास दस लाख रुपए हैं, तो दस के आपके पास बीस हो गए, बीस के आपके पास ज्यादा से ज्यादा चालीस हो जाएंगे। अगर तीन है थ्री एक्स भी बन गया आपका, ठीक है, इससे ज्यादा तो नहीं हो पाएगा। फिर इसके बाद बाजार क्रैश भी तो करेगा, नीचे भी आएगा, तो फोर्टी के आपके वापस से ट्वेंटी हो जाएंगे, लेकिन फिर भी आपने गेन करे हंड्रेड परसेंट के, राइट। तो इस तरीके से आपको सोचना होता है कि अगर आप पैसे बहुत ज्यादा बनाना चाहते हो तो लेवरेज लेना पड़ता है, बट ये लेवरेज वाली मार्केट नहीं है और मैं ना प्रमोट कर रहा हूँ और मैं बोलूंगा भाई ये ज्यादातर लोग मत ही करना इस समय पे, क्योंकि अगर आप इस पे गए तो भाई आप बहुत बड़ा रिस्क लोगे। मैंने ये काम मैंने खुद करा है, लेकिन ये काम मैंने तब किया था जब बाजार मरा हुआ था। आज की डेट में मैं खुद भी लोन वोन लेकर के इन्वेस्ट नहीं करूंगा। आकाश का कमेंट है, क्वेश्चन ये कह रहे हैं कि भाई एक दिन बोलता है बुल रन आने वाला है, दूसरे दिन बोलता है कि मार्केट क्रैश होने वाली है, बड़ा कंफ्यूजिंग है। बिल्कुल कंफ्यूजिंग है यार, शेयर बाजार कंफ्यूजिंग ही होता है, लेकिन जो मैं बोलता हूँ अगर आप उसको सही से सुनोगे ना तो आपको कॉन्सेप्ट समझ आएगा। देखो सिर्फ आप थंबनेल देख करके जिंदगी को जज करने की कोशिश करोगे तो फिर दिक्कत होती है। कहते हैं ना कि भाई बुक के कवर को देख करके बुक के अंदर क्या चीज है आप उसको जज नहीं कर सकते। पहली चीज हो गई है। देखो जो बाजार के अंदर बुल रन है और क्रैश है दोनों आपस में चलते हैं, ठीक है। जब बुल रन चल रहा होता है तो हम अच्छी जगह पर इन्वेस्ट करते हैं और उसी के साथ साथ जो जो मेन पॉइंट्स होते हैं जिससे मार्केट क्रैश हो सकती है वो भी आपको समझना पड़ेगा। Because एक बहुत अच्छी थ्योरी है कि अगर हर इंसान को लगता है भाई बुल रन है, मतलब हर एक रैंडम इंसान को पकड़ लो और वो बोलता है भाई शेयर बाजार से करोड़पति बन सकते हैं, तो वो एक सर्टेन टाइम होता है जहां पे बाजार गिरने की तैयारी में लग जाता है। ये बात मैंने सुनी थी राकेश झुनझुनवाला जी से, लेकिन बोली काफी सारे लोगों ने, लेकिन ये रियलिटी है और ये चीज मैंने देखी है। 2020 के आसपास आप किसी से भी पूछ लो, हर इंसान इन्वेस्ट कर रहा था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद वो गिर गया। 2020 की बुल रन की बात कर रहा हूँ और आज की डेट में भी सेम चल रहा है और अंधा पैसा बन चुका है। अब पॉकेट्स हैं जहां पे आप अंधा पैसा बना सकते हो। अब आप कहीं, अब आप ये बोलो कि भाई मेरे को लगातार इसी तरीके के रिटर्न मिले जैसे हमें पास्ट में मिले हैं, वो मिलना मुश्किल होने वाला है, because अब चीजें प्राइस इन हो रही हैं धीरे धीरे। और बुल रन और बेयर रन ये एक सिक्के के दो पहलू हैं। जितना ज्यादा इनके बारे में जानोगे, जितना ज्यादा इसके बारे में सीखोगे, उतना ज्यादा जब ये गिरेंगे ना तब आपको इसकी वैल्यू पता होगी कि भाई ये सारी चीजें ऑलरेडी हमने डिस्कस करी हैं और ऑलरेडी इसको डिस्कस करने के बाद अपने पोर्टफोलियो को उस तरीके से अलाइन किया है ताकि अगर क्रैश आए भी तो गिरेगा सबका पैसा, लेकिन रिकवरी हमारी अच्छी होगी। सादी जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं कि एक डिटेल वीडियो बना दें फंडामेंटल एनालिसिस पे कि कैसे मल्टी बैगर स्टॉक पकड़ते हैं और कैसे फाइंड करते हैं। तो सर पहली चीज मल्टी बैगर स्टॉक कैसे पकड़ते हैं ये मुझे नहीं पता, अगर मुझे पता होता सो मैं सीरियसली बता रहा हूँ, मैं एक आधी करोड़ रुपए ना लोन पे लेकर के उसी मल्टी बैगर में डाल देता। तो no one knows multi bagger कहाँ पे बनते हैं। बस जब ये बन जा जब ये बन जाते हैं तो हर इंसान कहता है कि हमने मल्टी बैगर रिटर्न बना दिए हैं। सेकंड चीज, जो ये बुल रन है ना, इसके अंदर हर इंसान आपको मल्टी बैगर रिटर्न बनाने की उम्मीदें देने वाला है, इंक्लूडिंग मेरे चैनल के ऊपर भी आप देखोगे काफी सारे स्टॉक्स के बारे में बात होती है। लेकिन आपको ये चीज समझनी पड़ेगी, जो भी स्टॉक के बारे में लोग मल्टी बैगर कह रहे हैं, इवन यहाँ पे भी जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ, वो बेस्ड होनी चाहिए इकोनॉमिक्स के ऊपर, वो बेस्ड होनी चाहिए उसके फंडामेंटल के ऊपर। देखो पैसा बन जाता है अगर फंडामेंटल अच्छे होते हैं तो। अगर आप मेरे से पूछोगे कि मल्टी बैगर रिटर्न का तो नहीं पता मुझे एग्जैक्टली, क्योंकि मेरे को अभी तक नहीं मिला एक भी मल्टी बैगर रिटर्न, बट हाँ मेरे को टू एक्स थ्री एक्स के आसपास के रिटर्न मिले हैं। उसके कुछ की क्राइटेरियाज होते हैं जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ किसी भी स्टॉक के अंदर अगर आपको मल्टी बैगर रिटर्न चाहिए होते हैं, जो मैंने सीखा है अभी तक, ठीक है, जिससे मैं टू एक्स थ्री एक्स के बने हैं एक्चुअल में पैसे, वो पैसे बने हैं। सबसे पहली चीज होती है वो स्मॉल कैप की कंपनीज, ठीक है। सबसे पहली चीज है स्मॉल कैप की कंपनी, इसका मार्केट कैप है ten thousand crore to twenty thousand crore के आसपास। ये कहने के लिए स्मॉल कैप होती है लेकिन काफी ज्यादा मैच्योर कंपनी होती है। इनका जो टाइम पीरियड होता है मार्केट के अंदर वो काफी ज्यादा पुराना होता है, मतलब काफी पुरानी कंपनीज होती हैं। इसी के साथ साथ जो इनका मैनेजमेंट होता है वो क्लीन होता है। जो ग्रोथ होती है इनमें एटलीस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट का रेवेन्यू ग्रोथ के आसपास आती है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, और इसी के साथ इसी के साथ साथ जो नेट प्रॉफिट होता है ये इनका ग्रो कर रहा होता है। थर्ड जो मेन पॉइंट होता है जो अभी तक काम कर रहा था लेकिन आज की डेट में इस बुल रन में थोड़ा सा अलग है, उसमें ना पब्लिक की होल्डिंग कम होनी चाहिए। देखो जब पब्लिक की होल्डिंग होती है ना तो वोलेटिलिटी आती है। वोलेटिलिटी ट्रेडर्स के लिए अच्छी है, इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ज्यादा अच्छी नहीं होती, क्योंकि जब ट्रेड, ट्रेडिंग के अंदर वोलेटिलिटी से आप पैसा बनाते हो, इन्वेस्टिंग में आप परेशान होते हो। जहां और जहां पे रिटेल इन्वेस्टर कम है वहां पे बाइंग होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं और एफआई के आते ही पैसा बनता है। लेकिन इस बार की जो बाजार है इसमें जहां पे रिटेल इन्वेस्टर खरीद रहा है वहां पैसा बन रहा है, क्योंकि इस बार रिटेल इन्वेस्टर डर नहीं रहा। तो इस बार मैंने एक और पैरामीटर ऐड किया है कि कौन सा सेगमेंट में ज्यादा इंटरेस्ट आ रहा है रिटेल इन्वेस्टर का, वहां पर भी पैसा बनाने के चांसेस ज्यादा होते हैं, लॉन्ग टर्म में नहीं शॉर्ट टर्म में, क्योंकि जब बाजार चल रहा होता है ना तब वहां पर पैसा बन रहा होता है। और फिफ्थ जो मेजर पॉइंट है वो ये है कि वहां पे ना ग्रीड होनी चाहिए थोड़ी सी, जो मैनेजमेंट है ना उसकी जो कॉन्फ्रेंस कॉल्स होते हैं उसमें ग्रीड होनी चाहिए, मार्केट लीडर बनने की ग्रीड होनी चाहिए, तो वो पैसा आपके लिए बहुत सारा बनाते हैं। अगर इसी के साथ साथ आपको जो टर्न अराउंड कंपनी होती है वो भी बहुत पैसा बना करके देती है। टर्न अराउंड कंपनी का मतलब ये हो गया कि वो कंपनी लगातार लॉस में है, अब उसने अपना बिजनेस ही चेंज करा तो धीरे धीरे करके उसने लॉस कम किया, उसके बाद बिजनेस सही किया तो उससे एकदम पैसा बना। इसका बेसिक एग्जांपल था जोमेटो। जोमेटो एक loss making loss making company थी, फिर उसने अपना बिजनेस थोड़ा सा ट्वीक किया और अब प्रॉफिटेबल कंपनी है, because वो एक फिक्स एक्सपेंस के साथ आती है कि भाई कितना उसको टेक पे यूज करना है, कितना उसको इंफ्रा पे यूज करना है। उसके बाद जब फिक्स कॉस्ट हो गई और वॉल्यूम आ गई तो वहां पे प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाती है, ठीक है। तो इस तरीके के कुछ पैरामीटर्स होते हैं जो आपको देखने चाहिए। मल्टी बैगर का मैं फिर से बोलूंगा, नहीं बता सकता कि भाई कैसे मल्टी बैगर बनती है, बट हाँ अगर फंडामेंटल्स अच्छे होते हैं, बेसिक फंडामेंटल्स अगर आपके अच्छे हैं तो आप पैसा बना लोगे, because 5000 कंपनीज में stock market में मैक्सिमम 200 ऐसी कंपनियां होंगी जिसके अंदर आप पैसा बना पाओगे, बाकी सारी की सारी कंपनी रद्दी होती है। कहीं पे प्रमोटर इश्यू दिखेगा, कहीं पे ग्रोथ नहीं दिखेगी, कहीं पे नेट प्रॉफिट नहीं दिखेंगे। वो जो 200 कंपनी को छोड़ के बाकी कंपनी होती है ना, उसमें ज्यादातर चांसेस है कि आप पैसा खोने वाले हो, या फिर पैसा खोगे नहीं तो आपका पैसा बनेगा नहीं, और बनेगा तो वो सस्टेनेबल नहीं होने वाला, वापस बैक टू जीरो हो जाएगा। तो ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपको समझ आनी चाहिए। इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो लेकर के आने वाला हूँ अपने दूसरे वाले चैनल के ऊपर, तो वहां पर आप जाकर के सब्सक्राइब कर सकते हो। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो इस वीडियो के अंदर पिक करने थे। वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.